Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। Sushant Singh Rajput के चले जाने की खबर न सिर्फ भारतीयों के लिए एक बहुत बड़ा शॉक थी, बल्कि वो खबर पूरी दुनिया में गर्दिश की, इसलिए नहीं कि वो एक बॉलीवुड स्टार था, इसलिए कि एक नए आइकॉनिक सुपरस्टार को अपनी जान लेने की नौबत क्यों आई। जब ये खबर यहाँ कनाडा तक पहुंची तो मुझे हैरत हुई कि कनाडा में, अमेरिका में ऐसे बच्चे जो हिंदी बोलते और जानते नहीं, मगर उन्होंने भी उस खबर को Twitter पर, टिकटॉक पर महसूस किया और उस खबर में छुपे गम को शेयर किया। भारत के जब हमने सोशल मीडिया को देखा तो भारत के सोशल मीडिया पर भारत की ही एक आइकॉनिक सुपरस्टार कंगना ने जो वीडियो रिलीज़ किया वो सच का एक मुंह बोलता सबूत था। मैं चाहता हूं कि वो वीडियो आप देखें।
Sushant Singh Rajput की मौत ने हम सबको झिंझोड़ के रख दिया है, मगर कुछ लोग जो इस चीज़ में माहिर हैं कि कैसे एक पैरेलल नैरेटिव चलाना है, वो इस तरह से चला रहे हैं कि हाँ, जिनका दिमाग कमज़ोर होता है वो ये डिप्रेशन में आते हैं और सुसाइड वगैरह कमिट करते हैं। जो बंदे ने स्टैनफोर्ड की स्कॉलरशिप, वो रैंक होल्डर है in his entrance for engineering, उसका दिमाग कमज़ोर कैसे हो सकता है? अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट, वो क्लियरली कह रहे हैं कि लो, लोगों को बैक कर रहे हैं कि प्लीज़ मेरी फिल्में देखो, मेरा कोई गॉड फादर नहीं है, मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से। अपने इंटरव्यू में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं ये इंडस्ट्री अपनाती है, I feel like a left over. तो क्या इसमें इस हादसे की कोई बुनियाद नहीं है? किस तरह से अगर किसी और स्टार किड ने इस तरह से छह सात के साल के स्पैन में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई एक्नॉलेजमेंट, कोई अवार्ड नहीं मिला, या केदारनाथ या धोनी या छिछोरे जैसी फिल्म, एक गली बॉय जैसी एक वाहियात फ़िल्म को सारे अवार्ड मिलते हैं। Chhichhore is the the best film and the best director, उनकी फ़िल्म को कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं। हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, हमें आपकी फ़िल्में नहीं चाहिए, लेकिन जो हम खुद करते हैं आप हमारे एक्नॉलेजमेंट क्यों नहीं हमें देते हैं? मैंने मुझे इनकी फ़िल्में, मैं जो खुद फ़िल्में डायरेक्ट करती हूँ, वो उनको सुपरहिट फ़िल्मों को ये फ्लॉप घोषित करते हैं। मुझ पर छह केसेस क्यों डाले गए? क्यों मुझे जेल में डालने की कोशिश की गई? और मुझे इनके जो चमचे जर्नलिस्ट हैं वो सुशांत जैसे लोगों पे जो ब्लाइंड आइटम्स लिखते हैं कि वो साइकोटिक है, न्यूरोटिक है, एडिक्ट है। संजय दत्त की एडिक्शन तो आपको बहुत क्यूट लगती है। वो वो लोग मुझे मुझे मैसेज करते हैं कि तुम्हारा बहुत डिफ़िकल्ट टाइम है, तुम ऐसा वैसा स्टेप मत उठा लेना। ऐसा क्यों कहते हैं मुझे ये? क्यों मेरे दिमाग में डालना चाहते हैं कि आप सुसाइड कर लीजिए? तो ये सुसाइड थी कि ये प्लान मर्डर था? लेकिन सुशांत की गलती यही है कि वो उनकी बात मान गया। उन्होंने कहा तुम वर्थलेस हो, वो मान गया। उसने he didn't remember what his mother told him. उन्होंने कहा कि तुम्हारा कुछ नहीं होगा, वो मान गया। वो चाहते ही ये है कि वो इतिहास लिखे और ये लिखे कि सुशांत कमजोर दिमाग का था। वो ये नहीं बताएँगे कि क्या सच्चाई क्या है। तो हमें ये डिसाइड करना है कि who will write the history, we will decide that.
इसके साथ साथ हम Sushant Singh Rajpoot की फैमिली की वो खबरें भी देखते हैं जिसमें वो इस शुबह का इजहार करते हैं कि सुशांत की मौत के पीछे क्या कॉन्स्पिरेसी है। एएनआई के कर्टसी के साथ मैं वीडियो वो आपके साथ शेयर करता हूँ।
फ़ोन आया दिल्ली से, मेरा बेटा किया कि सुशांत के बारे में न्यूज़ आ रहा, आप लोग कहाँ हैं? मैंने टीवी खोल के देखा, टीवी खोल के देखा एकदम टूट गए बॉस, उसको गोदी में खिलाया हम लोग। और बिहार का होनहार लड़का था, वो आत्महत्या नहीं कर सकता है। वो निश्चित रूप से एक साजिश है, बहुत बड़ी साजिश है। आप लोगों से, मीडिया कर्मी से मेरा आग्रह है कि वो बिहार का लाल उभरता हुआ कलाकार, एकमात्र वह स्टार था। स्टार कलाकार तो बहुत हुए, लेकिन वो स्टार था, सुपरस्टार था, उसकी हत्या की गई है। इससे पहले उसका मैनेजर का हत्या हुआ, चाहे जैसी जिस परिस्थिति में हो, उसको ऊपर इतना, उसको हमको लगता है कि उसको इतना माने प्रेशर किया गया है कि अब क्या है, लेकिन उसकी जांच हम मांग करते हैं परिवार के तरफ से। ये निश्चित रूप से कहीं ना कहीं ये मामला जो है, ये कहीं से हम लोग को पचता नहीं है कि वो लड़का सुसाइड कर सकता है।
फिर हमने Twitter पर एक एक्टिविस्ट डॉक्टर Richa Rajpoot का एक बहुत ही कंप्रीहेंसिव वीडियो मैसेज देखा, मैं आज डॉक्टर रिचा को अपने शो में वीडियो लिंक के साथ जोड़ूंगा, लेकिन इससे पहले मैं चाहूँगा कि डॉक्टर रिचा का वो Twitter मैसेज, वो वीडियो मैसेज आप ज़रूर देखें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि डॉक्टर रिचा किस डेप्थ के साथ और किस दुख के साथ इस खबर को शेयर करती है।
बॉलीवुड में ज्यादातर लोग हाथों पे मोमबत्ती, कार्ड, पेट्रोल बम लेकर सड़कों पे निकल पड़ते हैं देश को जलाने के लिए, लेकिन कब? जब उनका एजेंडा जिहादी होता है। दीपक तले अंधेरा इनको क्यों नहीं दिखाई देता है? पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री को मेंटल डिप्रेशन, लव ट्रायंगल के अलावा किसी और मुद्दे पर बोलने पर इतनी तकलीफ क्यों होती है? चाहे Sushant Singh Rajpoot सुसाइड कर ले या कोई युवा टैलेंट जैसे शाहिनी आहूजा, नील नितिन मुकेश, विवेक ओबराय, अर्जुन रामपाल का करियर करण जौहर और सलमान खान जैसे लोग बर्बाद करके रख दे। यहाँ Napotism में अनन्या, आलिया, आथिया, सोनाक्षी, सोनाली जैसे लोगों के अलावा ये लोग टैलेंट को विदेश से लाते हैं, हिंदी सिखाते हैं, अभिनय सिखाते हैं, करोड़ों कमवाते हैं और स्टार बनाते हैं। मतलब हमारे भारत में अभिनय की इतनी कमी क्या होता है उन प्रतिभाशील लड़कियों का जो सालों से मुंबई में स्ट्रगल कर रही हैं। मेंटल फिजिकल हेरेसमेंट के अलावा लास्ट में इनको या तो किसी सीरियल में डाल देते हैं या कोई घटिया वेब सीरीज देकर पहले बी बाद में सी कैटेगरी में डालकर मरने के लिए छोड़ दिया जाता है। आज की तारीख में बॉलीवुड एक खास वर्ग की बबौती है। खान और कपूर सरनेम होना बहुत जरूरी है। अगर केवल परिवारवाद और Napotism लग रहा है तो भी आप गलत हो। बॉलीवुड पूरी तरीके से दाऊद और अंडरवर्ल्ड की गिरफ्त में है। बॉलीवुड में काम चाहिए तो विशेष समुदाय या फिर खान होना पड़ेगा। जब फातिमा रशीद का बेटा संजय दत्त ए के फोर्टी सेवन रखता है, तिरानवे के बम धमाकों के लिए जेल जाता है, तो सेकुलर अनुभव सिन्हा जैसे लोग उसको काम देते हैं। देवदूत बनाने के लिए, मसीहा बनाने के लिए बायोपिक बनाई जाती है। सलमान खान जैसा इंसान जो ऐश्वर्या राय को टॉर्चर करता है, विवेक ओबराय का करियर बर्बाद करता है, नहीं तो आप मुझे बताओ कि क्या अरिजीत सिंह जैसी प्रतिभा को सलमान खान के आगे हाथ जोड़ने की जरूरत है? सबको पता है कि काले हिरन से मारने से लेकर सड़क पे सोए हुए लोगों को जिंदा कुचलने के लिए सलमान खान जिम्मेदार है, लेकिन नहीं, तेरे नाम जैसी पिक्चर देख के इनके वायलेंस को अप्रिशिएट किया जाता है। क्या किसी की जान की कीमत ऐसी ट्रस्ट खोल देने से पूरी हो जाती है जहां पर केवल काले पैसे को सफेद किया जाता है? क्योंकि बीइंग ह्यूमन जैसे ब्रांड खरीद पाना आम इंसान की बस की बात तो है नहीं। मुझे गर्व है कि बॉलीवुड में कंगना जैसी आवाज है। बॉलीवुड में खान केवल हिंदू धर्म का दुष्प्रचार करते हैं, नहीं तो इस्लाम धर्म पे तो कोई पिक्चर नहीं बनती है। आज की तारीख में बॉलीवुड कम्युनिटी को कंगना जैसी आवाज बनना पड़ेगा और इसको अंडरवर्ल्ड और करण जौहर के हाथों से बाहर निकालना पड़ेगा।
इस वक्त वीडियो लिंक पर मेरे साथ यूपी से जुड़ी हुई हैं डॉक्टर Richa Rajpoot. मैं उनका स्वागत करता हूं। डॉक्टर रिचा, आप कैसी हैं? आपका वो दुख भरा वीडियो हमने देखा जो एक बड़ा ही पावरफुल मैसेज था। ये बताइए कि आपकी सबसे पहले फीलिंग क्या हुई?
धन्यवाद sir. Actually sir Sushant Singh Rajput को मैं तब से देख रही थी जब मैं छोटी थी, मैंने पवित्र रिश्ता से शुरुआत की थी। उससे मुझे नहीं पता क्या अटैचमेंट थी, लेकिन जैसे ही वो एक हीरो बना, कैपोचे में आया और बाहर से आया हुआ लड़के ने इतना नाम कमाया, उसके बाद हम लोग जो दूर से देखते हैं तो लगता था कि इनकी लाइफ कितनी अच्छी होती होगी, मतलब और लोग क्यों नहीं इनसे इंस्पायर होते हैं, छोटे घरों के लड़कों को भी जाना चाहिए जो सुशांत सिंह राजपूत को अपना आइडल मानते थे कि नहीं ठीक है, ये जो इंडस्ट्री है ये सबको एक्सेप्ट करती है, सबको कितना प्यार देती है। लेकिन सडन अगर आप उठते हो सुबह और आप देखते हो कि उसने सुसाइड किया, सुसाइड मतलब होता है कि कोई इंसान अपनी लाइफ से इतना परेशान है कि उसके पास मरने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। मतलब आपके पास सारे रास्ते हैं, आपके पास इतना पैसा है, स्टारडम है, मतलब अभी मैं ये सोचती हूँ कि मेरे पास पैसा होगा, नाम होगा तो मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर भगवान की दया से मुझे मिल जाता है, उसके बाद सडन ऐसी खबर आए कि इन सब मिलने के बाद आदमी मर रहा है, मतलब मर चुका है, तो इतने सारे सवाल छोड़ के जाता है कि अगर उसका हमें कोई एक जवाब देता है मेंटल डिप्रेशन, तो बहुत गुस्सा आता है। मतलब इतना गुस्सा आता है कि फिर लगता है चाहे हम कुछ हो चाहे ना हो, लेकिन हम बोलें। तो सबसे बुरी फीलिंग ये हुई थी कि वो बात सुन के एक तो रोना आया और उसके बाद जो भी मुझे सही लगा, जो कंगना रनावत ने बोला, सबने बोला, तो इतनी बड़ी सच्चाई सर जो इतने सालों से कंगना रनावत कह रही हैं, अक्षय कुमार कह रहे हैं और बहुत सारे अनुभव कश्यप लोग कह रहे हैं, लोग क्यों नहीं सुनते हैं? मतलब हमारी आवाज इतनी क्यों हल्की है कि हम लोग बार-बार वो चीजें सुन के भी पिक्चर देखने जा रहे हैं। हम लोग कहीं ना कहीं मतलब सर मुझे लगता है कि हम भी जिम्मेदार हैं इस चीज के।
आपने बहुत अच्छी बात की डॉक्टर ऋचा कि हम जो दर्शक हैं वो भी इसके ज़िम्मेदार हैं। और आपने पीछे ये भी बात की कि आदमी सोचता है कि बहुत बढ़िया लाइफ होती होगी, आप बॉलीवुड के अब सुपरस्टार बन गए हैं, मगर ये हम सब जानते हैं कि बॉलीवुड हो, हॉलीवुड हो, दुनिया की कोई भी बड़ी फिल्म इंडस्ट्री हो, उसके अंदर क्या-क्या घिनौने काम होते हैं और कितना प्रेशर होता है। लेकिन अगर हम भारत के कॉन्टेक्स्ट में देखें, बॉलीवुड के कॉन्टेक्स्ट में देखें, तो ये एक अब राज नहीं रहा कि किस तरह फैमिलीज़ रूल करती हैं, और ये भी अब राज नहीं रहा कि किस तरह माफिया अंडर करंट उसको लेकर चल रहा होता है। आपने अपने वीडियो मैसेज में वही बात की। अब तो लोग ये कह रहे हैं कि बॉलीवुड के वो जो प्रोड्यूसर हैं या वो जो एक्टर्स हैं जिनकी फिल्मों से एक माफिया की बू आती है, उन फिल्मों का बाइकआउट किया जाए। तो क्या अब अवाम, अब जो जनता है वो सुशांत सिंह राजपूत की इस दुख भरी मौत के बाद ये सोचने पर मजबूर हो रहे हैं कि बॉलीवुड के इन माफिया गिरोहों के रवैये चेंज होने चाहिए?
सर एक चीज़ देखिए कि हम लोग माफिया वर्ड हम लोगों ने पहले कब सुना था? शायद जब हम लोग नब्बे के दशक में थे तब हम लोगों ने चीज़ें बहुत ज़्यादा सुनी थी कि अंडरवर्ल्ड क्या है, माफिया क्या है। सडन आप ये सोचिए कि आज के टाइम पे सब खत्म हो गया, केवल एक Napotism परिवारवाद क्यों चल रहा है? आप ये बताइए परिवारवाद कहाँ नहीं चलता है? आप राजनीति में आइए, जब से हम लोग देख रहे हैं सरकारों को, हम लोग को कांग्रेस पता है, सपा पता है कि नहीं ठीक है, इनके पिताजी ये थे तो बच्चे तो बनेंगे ही बनेंगे। लेकिन जब योगी जी और मोदी जी एक लहर में जो लोगों के मतलब इनकी जो करंट I थी उसमें वो बने, तो कितने भ्रम टूटे आप ये बताइए। मतलब हम लोगों को लगा नहीं अब तो ये किसी एक परिवार की बबौती नहीं है। मतलब जो हम लोग सोचते थे कि नहीं राजा का बेटा राजा बनेगा और प्रधानमंत्री का बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, तो ये मिथ टूटे क्योंकि रोशनी पड़ी, लोगों ने आवाज उठाई, लोगों ने सच और गलत देखा। अब जिस चीज को अगर आप अंधेरे में रखोगे तो उसके अंदर की चीजें आप कैसे देखोगे? उसके लिए तो रोशनी डालनी पड़ेगी। अब आज जो इंसिडेंस हुआ है, अगर अभी भी हम इसको नहीं देखेंगे और आवाज नहीं उठाएँगे तो केवल एक ये मौत नहीं है सुशांत राजपूत की। सर यहाँ पर मुंबई में इतने लोग जाते हैं हर साल संघर्ष करने के लिए, हीरो बनने के लिए, हीरोइन बनने के लिए, ये लोग केवल एक को मौका दे देते हैं। मौका इसलिए देते हैं ताकि चार्म कम ना हो, क्योंकि अगर कोई नहीं बनेगा तो चार्म खत्म हो जाएगा। लोग कैसे आएँगे, लोग कैसे मेहनत करेंगे, इनकी एजेंसी को पैसा कैसे मिलेगा, मॉडलिंग एजेंसी कैसे चलेंगी। तो ये लोग बराबर अपना जो एक सिंडिकेट है उसको बनाए हैं, व्यवस्थित करे हैं। अब सर माफिया के बारे में आपको हम बात करेंगे आपसे कि जब नब्बे के दशक में शुरुआत हुई थी, जो हम लोग दाऊद इब्राहिम का नाम सुनते थे, उस टाइम पे कई सारे ऐसे यूट्यूब पे और मैंने गूगल पे चीजें देखी थी कि इन लोगों ने शुरुआत की थी। जैसे उस टाइम पे राकेश रोशन पे हमला हुआ था क्योंकि शायद ऋतिक रोशन काम करने को तैयार नहीं था। फिर एक केस हुआ था बॉम्बे का, वो था चोरी चोरी चुपके चुपके का। उसमें सबने एक्सेप्ट किया था कि हाँ इसमें अंडरवर्ल्ड का पैसा लगा, एक्सेप्ट प्रीति जिंटा। तो आपको अच्छे से पता है कि प्रीति जिंटा का करियर को क्या इन लोगों ने करा है। अगर चीजें हमारे सामने आ रही हैं और तभी भी हम इग्नोर कर रहे हैं, सबको पता है कि सलमान खान का रिलेशन अंडरवर्ल्ड से रहा है, हर एक बड़े स्टार, चाहे वो अनिल कपूर हो, चाहे वो संजय दत्त हो, चाहे वो कोई भी हीरोइन मंदाकिनी है, मोनिका बेदी है, ममता कुलकर्णी है, सबकी फोटो दाऊद के साथ थी। उस टाइम पे सोशल मीडिया इतना ज्यादा नहीं चलता था तो वायरल कम होती थी चीजें, लेकिन उसकी पकड़ हर एक इंसान के साथ थी। और जो मना करता था, गुलशन कुमार की हत्या हुई, ये सारे केसेस क्यों अंडरवर्ल्ड में चलते थे? अब क्या हो चुका है सर कि ये अपना पैट बना चुके हैं, अब इनके बड़े बैनर हो चुके हैं, वो भी दाऊद के हैं। जो हम लोग कहते हैं कि नहीं बड़ी फैमिली वाले हैं, या जैसे ये धर्मा प्रोडक्शन हुआ, के आर के वो शाहरुख खान का प्रोडक्शन हुआ, ये सब पैसा तो वही लगा रहे हैं, बस ये कहिए कि नाम चेंज कर दिए गए हैं क्योंकि अब लोग थोड़े अवेयर हैं। तो चीजें अभी भी वही चल रही है। नहीं तो सर इतनी ताकत किसको मिलती है कि कोई इंसान जज को बयालीस करोड़ रुपए देकर अपनी एंटिसिपेटरी बेल ले ले, बाहर घूम रहा है, सबको पता है कि इतने लोगों को मारा है, दो दो मूवीज बन चुकी हैं, लेकिन फिर भी नहीं, अभी भी कोई पिक्चर आएगी हाउसफुल जाएगी। तो अजीब सी चीजें है ना, कहीं ना कहीं चीजें तो पूरी घर कर चुकी हैं।
देखिए डॉक्टर ऋचा, एक बात तो ये है कि डी कंपनी का माफिया है। एक माफिया वो होता है कि जो लोग अपना ही बिल्ड करते हैं।
जी।
हमने आर्ट कल्चर में भी देखा कि जो लोग कहीं अननोन दुनिया से आते हैं, एक बार एस्टैब्लिश होते हैं तो फिर वो अपना एक माफिया क्रिएट करते हैं।
हम्म।
हम ये भी देखते हैं बॉलीवुड में कि बहुत सारे बड़े नाम हैं, हत्ता कि शाहरुख का अपना जो नाम है वो शाहरुख किसी फैमिली से नहीं थे, इसी तरह स्ट्रगल करके आए जिस तरह सुशांत गए थे स्ट्रगल करके बिल्ट हुए।
हम्म।
अमिताभ बच्चन जी हैं, बहुत बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन कुछ ऐसे नाम भी हैं जिन्होंने अपनी फैमिलीज़ की लेगेसी बनाई। हम उसको बुरा नहीं समझते। आपने बात की कि जैसे राजा का बेटा ही आगे राजा बनेगा, वही हमें कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे बॉलीवुड में नज़र आता है। लेकिन ये चीज़ें टूटती भी हैं। आपने खुद कहा कि अब लोगों को समझ आ रही है कि ये चीज़ें टूटना चाहिए, इसीलिए तो मोदी जी इतनी बड़ी मेजोरिटी के साथ हैं, इसीलिए तो योगी जी यूपी में सरकार बनाए बैठे हैं। अक्षय कुमार की मिसाल है, अक्षय कुमार भी आपकी तरह मेरी तरह एक कॉमन मैन थे और अब वो एक सुपरस्टार हैं और आज भी वो एक कॉमन मैन की तरह बिहेव करते हैं। ये ये इम्पॉर्टेंट है। तो ये जो रवैये हैं, सुशांत की ये जो ज़िंदगी है जो हमसे छिन गई, इससे क्या कोई आपको नज़र आता है, कोई लेसन मिलेगा क्या? ये जिन्होंने माफिया खुद क्रिएट किया, मैं डी कंपनी के माफिया की बात नहीं कर रहा, मैं आर्ट और कल्चर के अंदर के माफिया की बात कर रहा हूँ। क्या ये सीखेंगे? क्या ये हम्बल होंगे? क्या ये अपनी रवश को तर्क करेंगे? आप कैसे देखती हैं इन सब चीज़ों को?
सर देखिए, चीजों में सुधार तब आएगा जब वहां के लोग बोलना शुरू करेंगे। मैं उस इंडस्ट्री से नहीं हूँ, लेकिन तभी भी मुझे चीजें साफ दिख रही हैं। लेकिन अगर आप केवल एक डर से कि नहीं ठीक है मैं कुछ बोलूंगा तो मुझे काम नहीं मिलेगा, काम तो आपको वैसे भी नहीं मिलेगा। अगर आप उसमें नहीं बोलोगे तो ये थोड़े ना है कि नहीं हम अगर उसमें बोल देंगे तो हमें आगे काम नहीं मिलेगा। अब सर जो आप बात कर रहे हैं कि माफिया जो पैट बना रखी है, वो पैट बना के छोड़ चुके हैं। तिरानवे में जो बम धमाके हुए थे संजय दत्त के, उसमें सबको पता था कि उनका कितना बड़ा रोल है, लेकिन सलमान खान को आइडल मानने वाला इंसान कौन है? सलमान खान। संजय दत्त को आइडल मानने वाला इंसान है सलमान खान। सलमान खान को तो कितने लोग आइडल मानते हैं सर, भगवान ही जाने।
तो इस सारी सिचुएशन में बदलाव की जो उम्मीद है वो आपको सिर्फ ये नज़र आती है कि अगर उस इंडस्ट्री के अंदर से लोग बोलें। अब हमने सुशांत के चले जाने पर कुछ लोगों को बोलते देखा भी, और लेकिन क्या उनका बोलना बदलाव के लिए अंदर से उनकी कोई कोशिश आपको नज़र आती है या सिर्फ दिखावे की बातें हैं?
सर बदलाव तब आएगा जब हम बदलेंगे, इवन मैं बदलूँगी। अगर मुझे पता है सर, एक चीज अभी 2019 का एक रेवेन्यू आया था, उसमें यह था कि लगभग 18,000 करोड़ का बिजनेस करती है बॉलीवुड। आप ये सोचिए कितना बल्क में पैसा जाता है और उसमें 13,000 करोड़ केवल टिकट से जाता है। तो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन तो हमारा है। अब हमें अगर बार-बार केवल एक स्टार किड की पिक्चर दिखाई जाएगी, हर फ्राइडे केवल एक स्टार किड की पिक्चर आएगी और हम नहीं जाएँगे, तो नुकसान किसका होगा ये बताइए? हमारा क्या नुकसान है? एक वीकेंड है जो हमने मिस किया है पिक्चर से। तो अगर हम ये जो रेवेन्यू उनको दे रहे हैं पैसे के बदले में, अगर हम बाइकआउट करेंगे इस चीज को, तभी कुछ बदलाव आएगा जब उनको लगेगा कि नहीं, लोग अब इनको देखना पसंद नहीं करते, लोग अब नया जो टैलेंट है, जो बीच से निकल के लोग आए हैं, उनको देखना पसंद करते हैं और उन लोगों को इतना एम्पावर किया जाए। आज हम एक नॉर्मल जनता होके कैसे बोलते हैं? देखिए सर, राजनीति में चुनाव कैसे होता है? जनता के द्वारा जनता के लिए चुना गया, जनता का प्रतिनिधित्व बनता है। लेकिन फ़िल्म इंडस्ट्री में ये नहीं होता, वहाँ पर तो उन्हीं के बीच में ही काम करना पड़ता है। आप कहते हैं ना कि सागर में रहकर मगरमच्छ से बैर कौन करे, तो वो एक बहुत छोटी जगह है। कंगना रनावत ने कब नहीं बोला, कंगना रनावत की बहन ने कब नहीं बोला, तो क्या उनकी आवाज इतनी हल्की होती कि चार दिन के बाद शांत हो जाती है? तो जब आवाज बहुत सारे लोगों की बहुत तेज होगी, बदलाव तब आएगा सर, जब हम लोग बोलेंगे, इवन सब लोग मिलकर। केवल आज एक ट्रेंड चला देने से कुछ नहीं होगा, दो दिन के बाद हर एक ट्रेंड ठंडा पड़ जाता है। अभी टिकटॉक पे ट्रेंड चला गया, ठंडा पड़ गया, लोग फिर से आ गए आईडी बना के। तो सर जब हमारी पूरी गलती है तो हमें तो हमें लगता है उनको छोड़ के हमें लोगों लोगों को पकड़ना चाहिए कि भाई देखो इनकी हकीकत समझो। अभी तक लोग प्रकाश नहीं डाल रहे थे, लेकिन अब समझो कि वो इंसान किस तरीके के हैं। अगर कोई इंसान चार लोगों को कुचल देता है, उसके बाद तेरे नाम जैसी पिक्चर उसके लिए बनाई जाती है, ये दिखाया जाता है कि देखो वो तो इतना कूल है, उसकी तो आदत ही वायलेंस वाली है, तो तुम भी वायलेंस सीखो, तुम भी इस तरह सिगरेट पियो, तुम भी इस तरीके की हेयर कट कटाओ। कैसे एक ट्रेंड चल जाता है इनके स्टाइल पे, कैसे चल जाता है ट्रेंड कि सलमान खान सिगरेट पीते तो हम भी इस तरीके से सिगरेट पियेंगे। संजय दत्त जब ये किया तो खलनायक जैसी पिक्चर दी जाती है। मतलब उसको मसीहा बनाने के लिए तब तक मेहनत की गई जब तक उसकी एक बायोपिक नहीं बन गई और लोगों ने मान लिया कि संजय दत्त ने कोई गलती नहीं की थी।
तो आपने कहा कि बदलाव तब आएगा जब हम अपने अंदर बदलाव लाएंगे। हम Twitter पे, टिकटॉक पे, हर जगह पे ट्रेंड देखते हैं।
जी।
आपने कहा कि ट्रेंड आता है 24 घंटे में गायब हो जाता है, लेकिन डॉक्टर Richa ये बात भी तो है कि ये ट्रेंड पहले नहीं आते थे, अब एक तरह की अवेयरनेस बन रही है। लगता है कि ये अवेयरनेस कोई आगे एक बड़ी मूवमेंट के तौर पर सामने आएगी कि ये बदलाव जो आप देखना चाहती हैं वो बदलाव जनता में आए और उस बदलाव की बुनियाद पर ही ये बॉलीवुड के जो इंटरनल माफिया हैं या तो ये चेंज होंगे या ये ख़त्म होंगे। क्या आपको लगता है कि ये बदलाव सिर्फ ट्रेंड ही रहेगा या ये आगे एक मूवमेंट भी बन सकेगी?
सर बदलाव तो ज़रूर आएगा, क्योंकि जब अगर मैं हूँ, मैं एक मैं एक सामान्य इंसान हूँ, अगर आप लोग मेरी आवाज़ को सुनकर मुझे दस लोगों तक पहुँचाने के लिए आगे बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब है कि ये चीज़ें महत्व रखती हैं, मतलब ये चीज़ें ज़रूरी हैं और इन चीज़ों को लोग पसंद कर रहे हैं। तो अब जब लोगों ने सुनना शुरू कर दिया, लोगों ने इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया, तो लोगों को बार बार हमें कहना पड़ेगा, एक बार कह के हम नहीं बैठ सकते। आज मुझे बुरा लगा है सुशांत राजपूत का, मैं दूसरी मौत का वेट नहीं कर सकती हूँ। मेंटल डिप्रेशन नाम दे दे, दे देने से मौतें नहीं रुक जाती हैं। कोई इंसान मेंटल डिप्रेशन लेके पैदा नहीं होता। ये बीमारी लोग अपनी आसपास की परिस्थितियों से जनरेट करते हैं। आप मुझे बताइए, क्या मेंटल डिप्रेशन नाम की बीमारी हम कभी सोच सकते थे कि आएगी? ऐसे तो हालात कभी किसी के नहीं होते थे। तो मेंटल डिप्रेशन बीमारी को इतना क्यों क्वाइन किया जा रहा है कि नहीं ठीक है वो मरा डिप्रेशन में था, कंगना उल्टा सीधा बोलती है डिप्रेशन है, वो तो मेंटल उसको इलनेस है। ये गलत चीज है। जो चीज हम लेके पैदा नहीं हुए तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। अगर सर्कमस्टांसेस हमारे विपरीत होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, या फिर निगेटिव ही लोग हमारे आसपास हैं, तो हमें अपनी बात सुशांत तक पहुंचानी है। काश मेरा कुछ ऐसा कनेक्शन होता कि मैं उससे कहती कि सुशांत देखो, तुम्हें ये करने की जरूरत नहीं है, तुमने जीरो से शुरू किया तो तुम जीरो पे आ जाओ, ये दुनिया सब कुछ नहीं है। अगर लोगों ने तुम्हें इतना निगेटिव किया है तो छोड़ दो सब कुछ। तो उसके पास सामान्य लोग भी नहीं बचते, क्योंकि ये लोग अपने एग्रीमेंट में, बिग बैनर में, चमक धमक में इतना ट्रैप कर देते हैं कि इंसान के पास इतना अकेला हो जाता है कि केवल मौत दिखाई देती है उसका साथ उसको। देखिए सर क्या होता है, मौत आदमी नहीं सेलेक्ट कर सकता। आप क्या सोचते हो कि ठीक है आज मेरे अंदर टेंडेंसी आई तो मैं क्या सोचूंगी, सब कुछ छोड़ देती हूँ, अगर पेट ही तो भरना है, लंगर पे बैठ जाऊंगी जाके, अमृतसर में बैठ जाएंगे, दो टाइम का खाना मिल जाएगा। तो उसके बाद भी अगर इंसान को जीना नहीं पसंद आता तो सोचिए परिस्थिति और दिमाग की स्थिति कितनी बुरी होती है कि वो कमरे से भी निकलता होगा तो निगेटिव, फोन कॉल आती होगी तो भी निगेटिव, कहीं जाता होगा तो भी निगेटिव। मतलब ये लोग एक इंसान को मारने के लिए इतने तरीके अपनाते हैं कि स्टेज पे जाओगे तो बेइज्जती करेंगे, कॉफी विद करण में आओगे तो लड़कियों से बेइज्जती कराएंगे, और कोई पिक्चर आएगी तो तुम्हारी बेइज्जती कराएंगे। तो उसकी स्थिति मैं समझ सकती हूँ आज, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मेरे पास निगेटिव चीजें नहीं है, लेकिन मैं अपने आप को इसलिए लोगों से जोड़ती हूँ कि ताकि कुछ तो पॉजिटिव लोग मेरे पास में रहे। काश मुझे कोई बताए कि नहीं मेरे अंदर ये टेंडेंसी आ रही तो मैं उसकी हेल्प कर पाऊं, मैं किसी एक इंसान को बचा पाऊं मरने से।
आपने बहुत अच्छा एक तरह से एनालिसिस किया, मैं ये अप्रिशिएट करूँगा। बात यह है कि ये जो ग्लैमरस वर्ल्ड है, इसकी जो चकाचौंध है, जो इसकी चमक धमक है और जो इसकी एक अपना ग्लैमरस जो एक एस्पेक्ट है, वो शायद एक्टर्स को और इस दुनिया में आ जाने वालों को उसके अंदर ही रहने पे मजबूर करता है। जब ये एहसास पैदा हो जो अक्षय कुमार में है, जिसका इजहार आप कर रही हैं कि ये चीज़ें आनी जानी है, ये चमक दमक आनी जानी है, तो फिर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर सुशांत की जिस तरह बुलिंग हुई, ये उसकी ख़बरें आ रही हैं, उनकी फैमिली के लोग कह रहे हैं, और उस पर जो आप डॉक्टर ऋचा कह रही हैं कि जब तक हम जनता, हम जो फिल्म देखने वाले अपने बदलाव को आगे नहीं बढ़ाएंगे, चीज़ें नहीं बदलेंगी। मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। कोई ख़ास बात जो हम आज की डिस्कशन में मिस कर रहे हो और आप कहना चाहती हो, आखिर में ज़रूर कहें।
मैं सर ये कहना चाहती हूँ कि हम लोग को अपनी याददाश्त बहुत तेज करनी पड़ेगी। मरने के बाद हमें उनकी लाइनें नहीं खोजनी कि Sushant Singh Rajpoot ने अपने इंटरव्यू में क्या कहा था, उसने अपने इंटरव्यू में क्यों कहा था, क्योंकि बहुत सारे लोग चीख चीख के परेशान हो जाते हैं। कंगना ने भी बोला था कि आदित्य पंचोली उसका फिजिकल अब्यूज करता है, लेकिन सारी बातें खत्म हो गई, उसके बेटे को चांस मिलता है, चांस देने वाले सलमान खान होते हैं। तो आप आवाजें सुनिए, आपको देखना पड़ेगा सर, हर एक की आवाज इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं है कि वो Sushant Singh Rajpoot है, वो कंगना है तो हम उसकी आवाज सुने। हर एक इंसान की कीमत होती है, सबका, वो किसी का बेटा था, मैटर ये करता है। लोग इस तरीके के हैं सर कि उसके मरने के बाद लोग उसकी फोटो को वायरल कर रहे थे। उन लोगों को ये शर्म नहीं आती कि ये वायरल हुई फोटो जब उसकी माँ देखेगी, उसके पिताजी देखेंगे तो उनके दिल पे क्या बीतेगी, जिसने उसको पैदा करके उस लायक देखा और लोगों ने उसकी वजह से उनको सम्मान दिया होगा कि तुम्हारा बेटा हीरो है। तो इतनी निर्दयी लोग हो चुके हैं हम लोग। तो मुझे लगता है सर उनको सुधारने से पहले मुझे अपने आसपास के लोगों को बहुत समझाना पड़ेगा, बहुत सुधारना पड़ेगा। इवन मुझे खुद से शुरुआत करनी है। अगर आज मुझे बुरा लगा तो मैं ट्रेन चला रही हूँ, मुझे इसके पैसे नहीं मिल रहे हैं। लोग आजकल सब कुछ बिजनेस की तरह हो रहा है, ट्रेन चलता है तो बिजनेस की तरह चलता है, एक ट्रेंड है चलो चलवाते हैं, लेकिन ये क्या फायदा है कि चौबीस घंटे में ट्रेन चल के खत्म हो रहा है। आप छोड़ दीजिए इनकी पिक्चर देखना, छोड़ दीजिए, बाइकआउट कर दीजिए। किसी की मजाल नहीं है कि जो इंसान एक रुपए भी कमा पाए। पूरा का पूरा रेवेन्यू केवल टिकट के पैसे से चलता है, सब कुछ इनका केवल जनता करके देती है। तो अब चीजें बदलनी पड़ेगी। जैसा मैंने पहले बोला था कि राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा और प्रधानमंत्री का बेटा प्रधानमंत्री नहीं बनेगा, हीरो का बेटा हीरो नहीं बनेगा, हीरोइन की बेटी हीरोइन नहीं बनेगी। जिसके पास टैलेंट होगा वो आगे बढ़ेगा, वो राज करेगा और वही लोगों के लिए मिसाल बनेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर Richa, आपने बहुत ही काम की बातें की। अभी आपने डॉक्टर Richa Rajpoot की बात मेरे साथ सुनी और देखी और आपको एक बात का बिल्कुल अंदाज़ा हुआ जो वो खुलकर कहती हैं और मैं उनके साथ अपनी आवाज़ शामिल करता हूँ, वो ये है कि कोई ज़रूरी नहीं कि राजा का बेटा ही राजा बने, कोई ज़रूरी नहीं कि हीरो का बेटा ही हीरो बने, कोई ज़रूरी नहीं कि हीरोइन की बेटी ही हीरोइन बने और ना ही ज़रूरी है कि रानी की बेटी रानी बने। ये वो मैसेज है जो हम भारत में मोदी जी हों या योगी जी हों, उनकी सूरत में देखते हैं कि वो आपकी तरह मेरी तरह के आम इंसान हैं, मगर अपनी एबिलिटी के साथ, अपने टैलेंट के साथ वो आगे आते हैं और अपना लोहा मनवाते हैं। और यही वो मैसेज है जो असल में पुराने सच्चे लेफ्ट का हुआ करता था, मगर आज का लेफ्ट एलीट बन गया है। मगर ये लेफ्ट जो हुआ करता था, जो किसी किस्म की ये घरानों की लेगेसी के हक में नहीं होता था, टैलेंट के हक में होता था। वो मैसेज अब हम लोग कैरी करते हैं। यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.